And good evening कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अभी टाइम होने वाला है पाँच बजने वाला। तो आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है शाम के पाँच बजे से और अभी जाके बर्तन वर्तन धोऊँगी, चाय वगैरह सारा कुछ हो गया और शाम के काम की शुरुआत हो गई। कपड़े पड़े फोल्ड करने के लिए Divya सोई हुई है इधर और मिक्सी चल रही है तो पिस रही है दाल। आज बनाने वाले हैं हम दही बड़े। तो चलिए वीडियो को बिना भी देरी करे शुरू करते हैं।
तो पहले तो आप सभी को हैप्पी करवा चौथ, क्योंकि आप इसको करवा चौथ वाले दिन ही देखोगे, मैं कल ही इसको डाल दूँगी। और यहाँ पे देखिए दाल भिगो दी है, उड़द की दाल है। तो आज शाम में बनाने वाले हैं हम उड़द वो दही बड़े। तो और शाम का ही टाइम हो रहा है, अभी ये रात को भिगोई थी। और यहाँ पे ये लग रहे हैं ऊपर, जो उस दिन आपने देखा था ना छत से पानी गिर रहा था, तो इसमें क्या दरारें पड़ जाती हैं छत में, किसी की भी हो, अच्छी हो नई हो पुरानी हो, इससे मतलब नहीं है। तो बस उसी में थोड़ी सी रिपेयरिंग जैसी कर रहे थे, सीमेंट लगा रहे थे जिससे कि ये दरारें भर जाएं। और यहाँ से देखिए पानी अभी इधर घर के चारों तरफ किस तरीके से दिख रहा है, बहुत सारा पानी भर गया है, बारिश बहुत ज़्यादा हुई थी।
दाल पिस के हो गई है रेडी और फेंट भी दिया है इसको।
और जो दाल अभी आपने देखी थी वही मैंने बस पीस ली है, या मैंने नहीं पीसी, सॉरी, मेरी ननद ने पीस के रख दी है।
चलिए फटाफट से सेकने की तैयारी बज रहे हैं पाँच और फिर खाना वाना बनाने का टाइम हो जाएगा, इसलिए टाइम से लग जाती हूँ सेकने।
तो
ये देखिए गेहूँ रखे, मोर आ गया खाने के लिए। आज आटा पीसने के लिए मम्मी ने बनाए थे, इस वजह से यहीं रखे रह गए थोड़े से। चलिए लकड़ी लेके चलती हूँ मोटी सी अंदर। चारों तरफ पानी दिखाई देता है, पूरा चारों तरफ पानी भरा हुआ है।
ये चारों तरफ ना देख ही रहे हैं आप, पानी पानी हो रखा है।
ये सारा ना देखिए कितना मेहनत करके बनाया था हमने, सारा गिर गया क्योंकि इस पे ऊपर से इसका कुछ बना नहीं पाए, कवर वगैरह रखने के लिए जो छान होती है, इसकी वजह से पूरा ख़राब हो गया।
और अभी इस टाइम पे ना ये मोर होते हैं, इनकी पंख सारी गिर जाती हैं। देखिए अब एक एक ही पंख दिख रही है बस इसकी। और ये ना काफ़ी मेहनत के साथ हमने बनाया था, लेकिन पूरा ख़राब हो गया ये वाला। तो इसमें डाल लिया है थोड़ी सी लाल मिर्ची और कटी हुई हरी मिर्ची और थोड़ा सा नमक, बस यही सब कुछ हम डाल के इसको सेकने वाले हैं।
बहुत है।
और काला नमक डाल लीजिए, वैसे हमारे आज ना घर पर काला नमक नहीं था, सेंधा वाला तो था, तो जिसकी वजह से मुझे थोड़ा सा कम टेस्ट आता है दही बड़े में बिना बिना काले नमक के। तो यहाँ पे बस चूल्हा जला लिया है और रिफाइंड वगैरह डाल के तैयारी कर दी है सेकने की। अभी टाइम ज़्यादा नहीं, पाँच बताया ही था, पाँच या सवा पाँच ऐसा ही कुछ हो रखा होगा, बस साथ के साथ में लग गई थी। तो और बस यहाँ पे ये बच्चों का होमवर्क करा रही थी और मैं इनको सेक दूँगी। इनको सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है और हम ना अपने जैसे छोटे छोटे खर्चे होते हैं उनको थोड़ा सा मैनेज करके पैसे बचा सकते हैं। और जिन लोगों के पास बहुत सारा पैसा, बहुत पैसे वाले हैं, उन लोगों के लिए तो मैं नहीं कह रही हूँ, लेकिन जो नॉर्मल लाइफ जैसे हम हम जैसे लोग जो नॉर्मल लाइफ जीते हैं उनके लिए काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनको जिन पे हम पैसा जैसे एक होता है ना कि ये काफ़ी सारे खर्चे होते हैं जो ज़रूरी होते हैं और काफ़ी खर्चे ऐसे होते हैं जिनको हम मैनेज कर सकते हैं। तो वही सारी चीज़ आज मैं इस टॉपिक पे थोड़ा सा आपसे बात कर रही थी। और शाम को लगाने वाले हैं हम मेहंदी वगैरह तो उसी वजह से थोड़ा सा और मैं जल्दी लगी हूँ बनाने के लिए, क्योंकि कितना भी जल्दी जल्दी कर लो तो लेट हो ही जाता है, शाम का खाना पीना भी बनाना है। और मैं इसमें इस तरीके से चम्मच से छोड़ती जा रही हूँ क्योंकि फिर हाथ का है क्या बार बार धोना पड़ेगा हाथ से। वैसे अब ज़्यादातर मैं हाथ से भी छोड़ देती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन चम्मच से भी सही बन रहे थे, ऐसा कुछ नहीं। और यहाँ पे मैंने मोटी लकड़ियाँ लगा ली हैं, चूल्हा जला लिया है, क्योंकि गैस पे फिर अंदर एक घुटन जैसी होती है, उससे तो मुझे अच्छा यहाँ बैठ के चूल्हे पे बनाने में अच्छे से लग रहा है। हाँ, गैस पे करने को कर लेते हैं, लेकिन हम कम ही काम करते हैं क्योंकि आराम से चूल्हे पे हो भी जाता है। जब कोई इमरजेंसी होती है तो गैस पे भी बना लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो बस इनको मैंने इस तरीके से इसमें छोड़ दिया है। और थोड़ा सा ये दाल है ना, दाल चिपकती है तो थोड़ा सा इसका ध्यान रखना ही पड़ता है। और इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ दो तीन बार शेयर की है, मेरे चैनल पे है। और वीडियो ना बहुत छोटा सा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो वीडियो को पूरा देखें और पसंद आता है तो लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें। तो बस यहाँ पे इनको मैं आराम से अलट पलट के थोड़ा सा टाइम लगता है इसको से, सेकने में तो इनको सेक लूँगी। और इसमें ना आ, कुछ भी नहीं डाला है। जैसे अगर आप फूलते नहीं हैं तो थोड़ा सा इनो या फिर सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा अच्छे तरीके से फेंट लिया था ना, उसकी वजह से ये काफ़ी अच्छे फूल रहे हैं। देखिए अभी मैं आपको पास से दिखाऊँगी, बहुत बहुत ज़्यादा फूल रहे थे, लेकिन ये थोड़े से ऑयली भी बनते हैं, तो जिसके लिए आपने देखा है मैंने दही बड़े कई बार बनाए, उसमें एक ट्रिक है जिसे पानी में डाल के इसको निचोड़ के डालते हैं ना दही में, तो उससे इनका सारा ऑयल बाहर निकल जाता है। तो बस यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं सेक ले रही हूँ और आप देख ही सकते हैं कि ये कितने ज़्यादा फूल रहे हैं, काफ़ी फूले फूले बन रहे हैं। तो सारे जितने भी हैं सारे मैं बना के रख लूँगी। और ये देखिए इनको ना फिर पानी में मैंने बताया था आपको इसी तरीके से पूरा प्रोसेस इसी तरीके से किया था। मैं खाना बनाने लग गई थी तो ये बाद का काम मैंने नहीं किया है, मेरी ननद ने किया था। और बच्चों ने थोड़ा सा चम्मच उसमें घुमा दी थी जिससे वो टूट गए हैं, क्योंकि सॉफ्ट थे ना काफ़ी। और ये मीठी वाली चटनी बनाई थी उसके साथ खाने के लिए। और यहाँ पर रोटियाँ वगैरह बना ली हैं मैंने और टाइम सात।
गए हैं सात और अभी बस जस्ट मैं खड़ी हुई हूँ बना के सारा कुछ और अभी मुझे मेहंदी भी लगवानी है। तो जल्दी जल्दी काम ख़त्म कर लेती हूँ। ठीक है। और अभी खाना खाना है, बर्तन वर्तन धोने है। अभी मुझे एक से डेढ़ घंटा लग जाएगा फ्री होते होते। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे बच्चों को खिला देती हूँ खाना।
तो टाइम हो चुका है आठ और मैं जल्दी जल्दी सारे काम ख़त्म करके आ चुकी हूँ। यहाँ पे बच्चों का दूध है और थोड़ी सी टीवी के बाद ज़्यादा आ रही थी, इसलिए मुझे वॉइस ओवर करना पड़ा। और ब्लूटूथ अभी मैं बात कर रही थी ना तो उसका मैंने ध्यान ही नहीं दिया बस। तो यहाँ पे फटाफट से निकाल लेती हूँ मैं अपनी कीप। यहाँ पे कीप रखी हुई थी, उस दिन मैं लाई थी मेहंदी लगाने के लिए। तो अभी बस ये जो ज़्यादा चूड़ियाँ हैं ना, इनको निकाल दूँगी, इनसे मेहंदी थोड़ी सी लगेगी नहीं। और यही है देखिए छोटी मोटी चीज़ें, ये मेहंदी हो गया, फेशियल वगैरह हो गया, जो कुछ मतलब तैयारी वाला काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि इस पर एक अच्छा खासा खर्चा होता है अगर सारी चीज़ें कीजिए तो। लेकिन कुछ चीज़ें हैं कि आप कर सकते हो, कुछ चीज़ें हैं कि आप ज़रूरी नहीं होती हैं, खुद से भी कर सकते हो। जैसे कि देखिए हम लोग लगा रहे हैं मेहंदी तो हम घर पे ही लगा लेते हैं और काफ़ी लोग हैं कि बाहर लगवा के आते हैं और मेहंदी का भी अच्छा खासा रेट लेते हैं इस टाइम पे। तो ये सारी चीज़ें हम तो घर पे ही कर लेते हैं, ठीक है। रचने के बाद ना सब एक जैसी लगती है और काफ़ी अच्छी लगती है। तो बस ये मेरे यहाँ पे लगा रही हैं और ये अपनी पढ़ाई कर रही है दिव्या। तो फाइनली मेरी पूरी मेहंदी लग के तैयार हो गई है, एक हाथ की एक पे ही लगाई है और ये बहुत ज़्यादा रो रही थी, ये यहाँ मेरे पास सो गई।
अम्मा को लगा कर रही चक।
और मैं थोड़ा सा लेट के ही लगवा रही थी मेहंदी क्योंकि कमर बहुत ज़्यादा दर्द करने लगी थी, शाम में काफ़ी टाइम काम किया मैंने।
एक हाथ पे अभी मैंने लगा ली है और एक पे लगाऊँगी कल और टाइम हो गया है साढ़े दस।
तो।
तो मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छी सी वीडियो ब्लॉग के साथ में और आप सभी को हैप्पी करवा चौथ एडवांस में ऐसे वीडियो पीछे पहुँचेगा आपके पास। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मिलूँगी नेक्स्ट एक अच्छी सी वीडियो ब्लॉग करवा चौथ के ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए आप सभी को टेक केयर गुड नाइट।